बीपीएससी के माध्यम से बिहार में हो रही प्राथमिक स्तर की लगभग अस्सी हज़ार पदों में बीएड अभ्यर्थियों की एलिजिबिलिटी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बाद से सवालों के घेरे में आ गई थी, जिसको लेकर के राज्य सरकार ने पहले पटना हाईकोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया, उसके बाद से अब वो सुप्रीम कोर्ट में गई है ऑनरेबल पटना हाईकोर्ट के जजमेंट को लेकर के कि हमें कुछ डाउट है बीएड अभ्यर्थियों की एलिजिबिलिटी मैटर पर। तो तीन जजमेंट जो पहले दिए गए थे उनके क्लेरिफिकेशन के लिए और बीएड अभ्यर्थियों को प्राथमिक में शामिल कराने के लिए, क्योंकि ये नोटिफिकेशन पहले का है, ऐसे एक तरीके से पक्ष को लेकर के बिहार राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ट में गई हुई है। जैसा कि दोपहर के वीडियो में मैंने आप सभी को सूचित कर दिया था कि 9 अक्टूबर 2023 डेट फाइनल कर दिया गया है इस केस को सुने जाने के लिए। साथ ही साथ इस केस में एक नई अपडेट है जिसमें आईए दाखिल करके डीएलएड वाले अभ्यर्थी उपस्थित हो चुके हैं। अगर मैं आपको आईए वाला दिखाऊं वेबसाइट पर तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन अक्टूबर 2023 यानी आज ही के दिन फाइल किया गया है आईए, जो कि डीएलएड अभ्यर्थियों की तरफ से फाइल किया गया है। तो बिहार राज्य सरकार जब अपना पक्ष रख रही होगी तो उसमें डीएलएड अभ्यर्थी भी अपना पक्ष रखने के लिए अब उपस्थित हो चुके हैं। इसके अलावा जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि बीएड अभ्यर्थियों के द्वारा एक अलग से केस किया गया है प्राथमिक में शामिल कराने के लिए, और जो ये केस जो कि बिहार राज्य सरकार ने किया है इसमें भी बीएड वाले अभ्यर्थी आईए दाखिल करके उपस्थित होंगे। तो यहाँ पर मुख्यतः तीन पार्टी बन रही है, एक तो राज्य सरकार जो कि बीएड के फेवर में है, दूसरा बीएड और तीसरा डीएलएड वाले अभ्यर्थी। यानी डीएलएड वाले अभ्यर्थियों के साथ अगर आप देखेंगे तो सुप्रीम कोर्ट का ग्यारह अगस्त का जजमेंट है, अट्ठाईस अगस्त का तीन जज का बेंच के द्वारा दिया गया जजमेंट है, पटना हाईकोर्ट के द्वारा दिया गया जजमेंट है, और वहीं बीएड के साथ में अगर आप देखेंगे तो राज्य सरकार है और इसके अलावा केंद्र सरकार को भी यहाँ पर पार्टी बनाई गई है। तो देखना होगा कि केंद्र सरकार इसमें किस प्रकार से रुख अपनाती है। हालांकि केंद्र सरकार का रुख काफ़ी हद तक स्पष्ट हो चुका है केवीएस पीआरटी की वैकेंसी को लेकर के, क्योंकि शिक्षा मंत्रालय के अंतर्गत डायरेक्टली मतलब कि शिक्षा मंत्रालय के अंतर्गत डायरेक्टली केवीएस आता है और केवीएस ने ये क्लेरिफाई कर दिया है ऑलरेडी कि हम केवीएस पीआरटी में बीएड अभ्यर्थियों को शामिल नहीं करेंगे। यानी कि शिक्षा मंत्रालय जो कि केंद्र सरकार का है उसका रुख स्पष्ट है कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के ग्यारह अगस्त के जजमेंट के अनुसार ही वो आगे कार्रवाई करने जा रहे हैं। लेकिन चूंकि ग्यारह अगस्त के फैसले से पहले नोटिफिकेशन था, इसको लेकर के राज्य सरकार गई हुई है, और चूंकि ये नोटिफिकेशन पहले जरूर था लेकिन इसको ऑलरेडी कोर्ट में चैलेंज किया जा चुका था। सुप्रीम कोर्ट में श्री भगवान कृष्ण जी की जो याचिका थी वो ऑलरेडी चैलेंज थी। इसके अलावा ग्यारह अगस्त के फैसले से पहले जो इसमें सुनवाई चल रही थी अक्टूबर में, तो वहां पर भी जो सिक्स्थ फेज की भर्ती हुई है बिहार में, उससे संबंधित अभ्यर्थियों ने ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट में दरवाजा खटखटाया था, जिसमें जो बिहार राज्य सरकार है उसको दिसंबर 2022 में ही नोटिस इशू किया गया था अपना पक्ष रखने के लिए। अब राज्य सरकार नहीं रखी वो अलग बात है, लेकिन राज्य सरकार को इन सभी मुद्दों से अवगत था और अगर उन्होंने नोटिफिकेशन में इन सभी बातों का जिक्र नहीं किया कि जैसे कि केवीएस पीआरटी ने किया था कि जो शिक्षक भर्ती में बीएड अभ्यर्थियों की एलिजिबिलिटी है वो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के अधीन रख दी थी, लेकिन बिहार राज्य सरकार ने इसको स्किप कर दिया और इसी का खामियाजा आज भुगतना पड़ रहा है कि ऑलरेडी तीन तीन जजमेंट होने के बावजूद भी राज्य सरकार स्पष्टीकरण के लिए सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे पर खड़ी है। तो अब देखना होगा कि इन सभी मामले में क्या कुछ आगे देखने को मिल रहा है। वहीं बीएसईबी के माध्यम से एसटीईटी 2023 के रिजल्ट की घोषणा कर दी गई है, जो कि बहुत ज़्यादा अभ्यर्थियों के मन में सवाल उत्पन्न कर रहे हैं। इसके बारे में एक बार बात कर लेते हैं। बीएसईबी के माध्यम से जो एसटीईटी पेपर वन और एसटीईटी पेपर टू का आयोजन किया गया है, उसमें केवल बीएड अभ्यर्थी एलिजिबल हैं। बिहार में जो टीजीटी की भर्ती होती है उसमें एसटीईटी पेपर वन मांगा जाता है और जो पीजीटी की भर्ती होती है उसे उसमें पात्रता के तौर पर एसटीईटी पेपर टू मांगा जाता है। अगर आप सफलता का प्रतिशत देखेंगे तो लगभग 80 प्रतिशत और कहीं कहीं सब्जेक्ट में नौ नब्बे प्रतिशत पंचानवे प्रतिशत तक सफलता का प्रतिशत रहा है। अभ्यर्थियों के मन में ये डाउट है कि जब बीएड अभ्यर्थी केवल पेपर टू में सम्मिलित हुए थे तो पूरे देश भर का जो सफलता का प्रतिशत रहा है सीटेट में वो साढ़े आठ परसेंट रहा है। और स्पेशली अगर केवल बिहार की बात करें तो वहाँ पर पेपर टू में केवल बीएड अभ्यर्थी एलिजिबल होते हैं, क्योंकि बिहार में जो डीएलएड अभ्यर्थी करते हैं वो इंटरमीडिएट के बेस पर करते हैं और पेपर टू सीटेट में एलिजिबिलिटी ये है कि अगर आप ग्रेजुएशन प्लस डीएलएड हैं तब आप एलिजिबल होते हैं। तो उस हिसाब से अभ्यर्थी ये कह रहे हैं कि वहाँ पर तीन दशमलव आठ सात प्रतिशत सफलता का प्रतिशत रहा है और एस टी ई टी में जो कि बीएड कैंडिडेट के लिए केवल है, इसमें अचानक से अस्सी परसेंट नब्बे परसेंट रिजल्ट कैसे आ गया। तो यहाँ पर आपको समझना होगा कि सीटेट में जो क्वालिफाइंग मार्क्स होता है वो साठ प्रतिशत होता है और पचपन प्रतिशत होता है, लेकिन यहाँ पर अगर आप देखेंगे एस टी ई टी में तो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 50 प्रतिशत क्वालिफाइंग मार्क्स रखा गया है। पिछड़ा वर्ग के लिए आप देख सकते हैं पैंतालीस दशमलव पाँच और इसी प्रकार से महिला के लिए देख सकते हैं चालीस प्रतिशत, अनुसूचित जनजाति दिव्यांग के लिए यहाँ पर चालीस प्रतिशत है। तो इसके वजह से भी काफ़ी प्रभाव पड़ा है और इस वजह से आपको रिजल्ट में 80 प्रतिशत नब्बे प्रतिशत सफलता का प्रतिशत दिख रहा है। उम्मीद करता हूं आप सभी के डाउट क्लियर हो गए होंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।